एक है गाईस इस वीडियो में मैं चार एक्सपेमेंट करने वाला हूं जलो इस परन को स्टार्ट करते हैं है तो यहां पर मैं कॉलिंड और एनओ के साथ रिएक्शन करने वाला उं तो जब इन इनो को मिक्स करेंगे तो क्या होगा तो चलिए देख रहते हैं तो मैं यहाँ पर इस कॉंटेनर में इनो ले लेता हूँ उसको दिये रहा कॉलिन और मैं कॉलिन का इसमें स्प्रेक करूंगा तो यहां पर देख सकते हो जब मैं कॉलिन और इनो को मैं मिक्स कर रहा हूं तो यहां पर यह रियेक्शन हो रहा है और इसमें से गैस निकल रही है तो यही होता है जब इनो और कॉलिन को मिक्स करते हैं तो अगला एक्स्पेरिमेंट है एसीड और कॉलिन के साथ तो क्या होगा जब इन दोनों को मिक्स करेंगे चली देख लेते हैं तो इस कॉंटेनर में मैं एसीड ले लेता हूं उसका दिये कॉलिन तो आप मैं कॉलिन का इसमें इस्प्रे करूंगा तो देख सकते हैं यहाँ पर यह एक रियेक्शन हो रहा है तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें रियेक्शन हो रहा है जब मैं कॉलिन को इसमें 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 कर रहा हूं और इसमें से गैस निकल रहा है और एसिट को मिक्स करेंगे तो क्या होगा तो चले देख लेते हैं तो इस कॉंटेनर में मैं एसिट ले लेता हूं उसको दिये इनु और इसको मिक्स करने पर देख सकते हैं यह रियक्शन हो रहा है तो यहां पर यह इनु है यह बेस है और एसिट तो जब बेस और एसिट मिल करेंगे तो क्या होगा तो यहां पर मैं इसमें इनो को मिक्स कर देता हूं तो मिक्स करने के बाद में इसमें कॉलिन का इस्प्रे करूंगा तो इसका देखते हैं क्या होता है तो यहां पर देख सकते हो जब मैं कॉलिन का इस्प्रे कर रहा हूं तो इसमें से गयर से निकल रहा है तो यह होता है जब हम इन तीनों को मिक्स करेंगे जब एसीड इनो कॉलिन को मिक्स करेंगे तो यह रियक्शन होता है यहां पर आप देख सकते हो और इसका कलर भी देख स